तो इंडिया पाने के डिस्टल में आप सभी के एक बार फिर से स्वागत दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको कि पुलिस केस कब हो सकता है लोन आपसे case में, bank के case में, NVFC के case में, जैसे कि आप लोग सुनते होगे कि पुलिस case हो गया, पुलिस आया, ऐसा कब हो सकता है, ऐसे possible cases कौन से हैं, उसके बारे में हम discuss करने वाले हैं इस वीडियो में, और साथ ही साथ में यहाँ पे लोगों की जो फिर से problem start हो चुकी है, लोन तो दोस्तों, वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, बहुत informative वीडियो होने वाला हैं आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं कुछ important जानकारी देने वाला हूँ, तो ध्यान से देखिएगा, और अगर आप चैनल में हमारे नए हैं दोस्तों, तो हमारे चैन सबसे पहले मैं लोन एपस के बारे में बात कर लेता हूँ, तो दोस्तों जो अभी क्या हुआ था, दिसंबर के बाद, जैनवरी, फेबरेरी पूरी तरीके से सांत थे, ठीक है, लोन आपस वाले बिल्कुल पूरे तरीके से सांत थे, क्योंकि investigation चल लई थी, RBI की भी चल टी, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हुआ, एक लोग पूरी तरीके से सांत हों गए, complaints बहुत लोगों ने करना, बंद कर दी, हमने, बहुत लोगों भी कंप्रेंट की कॉपी मेर को सेंड करी है कि हमने कंप्रेंट करी लेकिन बहुत लोगों में कुछ लोगों ने करी कंप्रेंट बहुत लोगों ने नहीं करी बहुत लोग अभी ये सोच लिए कॉल आना बंद हो गया है सारी चीजे बंद हो गई है तो अब ये कंपणि बंद हो गई होंगी ठीक है इस वारे में भी बात करेंगे अब इस वीडियो में तो ऐसे कैसिस में क्या करना चाहिए ऐसे कैसे कि मैं आपको पहले बताया था कि आप यह मत समझे अगर कॉल आना आपका बंद हो चुका है कि यह कंपनी बंद हो छुकी है अगर आप यह समझ दे नाकार दिया है, सारी चीज़े कर दिया है, उनको बिल्कुल आप रिस्पॉंड ना करें, पहली बात तो यह है, बिल्कुल रिस्पॉंड ना करें, आपका टाइम वेस्ट होगा, इस चीज़ में, ठीक है, जो कंपनी रेजिस्टर्ड है, और यह काम कर रही है, या फिर रेज से एग्रिमेंट लेटर दो जो भी NBFC में सो हो रहा हुसे NBFC में आई क्रेडिट की आप कंप्लेंट्स फाइल करो ठीक है जो भी एपस चित्ते भी टाइम बात कॉल करना बहुत लोगों ने कंप्लेंट करी कुछ एप फरजी एप की क्योंकि फरजी एप कर रहे थे जिनके पास उनकी कॉंट्टेक्ट लेस्ट चले गए थी तो कॉल करके सोच रहे थे कि किसी तरह उनकी वसूली हो जाए और यहां पर लोगों से वह अपने परस्नल अकाउंट नमबर में पैसे मांग रहे थे ठीक है तो ऐस उसके बहुत लोग लालाच के चक्कर में आके 500 रुपए दे दिये और 1000 रुपए दे दिये और फस गए तो यह लालाच आपको बिल्कुल भी नहीं दिखानी है आपको पेमिंट करना है और जो भी प्लेश्टोर पे एपस मौजूद है सिर्फ उनकी पेमिंट करना है फिर झाल को पिक करके legitimate ना करे पुलिस ने भी एइका सायवर पुमज्चिंट ना करे अगर आपको लग रहा है अपने सारी चीज़े कर रखी है तो ठीक है तो इन लोगडाउन की situation लग चुकी है लग चुकी है हो रही है ठीक है salaries cut होके मिल रही है लोगडाउन लग रहा है कि फिर से हो रहा है बहुत हिस्सों में हो चुका है लोगडाउन ठीक है तो ऐसे cases में तो फिर वही problem आ जाएगी और फिर सरकार तो कर देगी lockdown सरकार तो 50% कर्मचारी के साथ काम करो आप यह चीज़े बंद कर दो वह चीज़े बंद कर दो लेकिन जो इमाई जाती उसको भी तो बंद करने के लिए सरकार को बोला चाहिए उनको भी तो दोस्तों आप बताओ इंस्टॉल्मेंट में भी तो शूट देनी चाहिए आप डारेक्ट लिएक अनॉंस्मेंट कर दे तो यह चीज़े बंद हो जाएंगी कल से जैसे कि बंद कर दिया तो कोचिंग इस चूट बंद हो जाएगा तरिक तक तो उनका जो रेंट लग रहा है उनके जो इंप्लॉई काम कर रहे हैसे कहां से आएगा सरकार को इस बारे में भी सोचना चाहिए था ना ये कहां से आएगा जो EMI जा रही है वो कहां से पेकर पाएंगे बड़न तो बड़ा है कुछ ना के बराबर करा है दोस्तों इंट्रेस्ट में इंट्रेस्ट कुछ नहीं होता वो सिर्फ माफ करा अगर इंट्रेस्ट भी माफ कर दिया गया होता तो होता कि हाँ कुछ बड़ी चीज़े करी गई है लोगों के पक्षमे लोगों को हीत में इसमें ऐसा नहीं है कि बैंक का नुकसान नहीं होता बैंक का नुकसान होता लेकिन सरकार की responsibility भी बनती है पबलिक को support करना financially भी जब condition ऐसी खराब हो और यहां पे recovery agent तो आपको पता ही है कि अभी भी कैसे घर में आके बत्तिमीजी कर रहा है बहुत सारी complaints मिल नहीं है बड़ी बड़ी banks के recovery agents घर आके बत्तिमीजी कर रहा है हाला कि उसके लिए मैंने आपको एक वीडियो बना दिया है कैसे आपको consumer forum में complaint दर्ज करनी है इनकी ठीक है और कब response मिलेगा और पूरा proper detail के साथ मैंने वो वीडियो एक बना दिया है उसका link में description में देने की कोसिस कर होंगा यह फिर आप search कर सकते हो आप मेरे previous वीडियो में search कर सकते हो इस चैनल section में आपको मिल जाएगा यहां पर मैंने एक rbl bank की complaint live करके दिखाई थी file ठीक है तो वह देख सकते हो अब आते हैं सबसे important question में police case कब हो सकता है दोस्तों बहुत सारे हम वीडियो देखते है जैस दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको क्योंकि यह illegal है यह पूरी तरीके से कानून मतलब बोल सकते हो कानून की विरुद दो जाएगा अगर कोई recovery agent आ रहा है अगर आप वीडियो देखके excited हो कि हम इनकी पिटाई कर देंगे यह कर देंगे वह कर देंगे उस case मे आप यह समल्यों कि आपके उपर जरूर कानूनी करवाई होगी आपको जरूर जेल हो सकती है अगर आप ऐसा कोई काम करते हो तो दूसरे तरीके से अपने राइड से बात करो उनसे मतलब आपके अपने अधिकार जानो कि आपके अधिकार क्या है और recovery agent जो आ रहा है उसकी proper आपको डिटेल लो पुरो आईडी नंबर लो ठीक है डी आरे सर्टिफिकेट देगो उसका नंबर लो और इस सारी चीज़े करो दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपको सीधे ही लड़ जाना है पड़ जाना है ऐसा नहीं करना है और वह ज्यादा बत्ते मीजी कर रहा हो तो उसके बैंक्स में जो कस्टुमर केर का हैड नंबर होता है उस पे कॉल करो उनकी कंप्लेंट फाइल करो बहुत सारे मीडिया में आज कर टाइम पर आर भी आई पर भी है कोई करसी मेथर यहाँ पर अपना नहीं सकता है और ताइम लिमिट में वह आपके घरा सकता है और इतने टा कारवाई लेकिन आप ऐसे मत करना यह गलती करने की कोशिस मत करना पहले तो मैं क्लियरली बता दूँ आपको ठीक है आप सही वे में लड़ना अना ऐसा तो नहीं है कि मारपीट करता है तो फिर उसकी उपर कानूनी कारवाई होगी इनकी बैंक क्यूंपर कानूनी करवाई है और यहां पर कंस्यूमर फॉरम हो चाहिए और भी आई का वेबसाइट हो कर्शिव मैथेड अपनाने वाले पोर्टल है जिसमें आप कंप्लेंट कर सकते हो मतलब एक सही तरीका भी होता है कंप्लेंट्स फाइल करने का तो आप उसके तुरू कर सकते हो आपकी यवाज ब तो वह भी आपको बहुत ही जल्दी देखने को यहां पर मिल जाएगा ठीक है अब बात करते हैं कि नॉर्मल कैसे केस हो सकता है तो नॉर्मल दोस्तों ज्यादा तर मैंने अभी तक जितना आपसे वीडियो बना रहा हूं ऐसा कुछ हुआ नहीं है अगर ऐसा होता है तो मैं कि देखने को हमें नहीं मिला है दोस्तों मुझे उमीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आगर वीडियो पसंद आगर वीडियो को लाइक करो चैनल में नहीं दे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक करना वीडियो को शेर करना अपनी प्रतिक्रिया कमे मिलता है इसी तरह एक वीडियो दिखने के लिए नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रिस करना मिलते नेक्स्ट वीडियो में